आज हमनों खिलने जा रहे है ग्राणी चाप्टर टू और आज देखना मैं इस घर से एसकेप करी लूँगा और वो भी डे वन पे है तो सबसे पहले मैं यहाँ पे चलता हूँ और यहाँ पे आने के बाद यहाँ ग्लास यूज पढ़ा है तो मैं इसे पहले इसे उठाता हू और मैं इसे यहाँ ड्रॉप कर देता हूँ और इसे यहाँ से उठाकर भाग जाता हूँ क्योंकि हेलिकॉप्टर एसकेप में इसकी जरुर शाय से पढ़ सकती है इसका नाम है ग्लास फ्यूज तो इसे भी अपने पास ही रखना अभी और बाकि अभी ग्रैनी ग्रैन पाइ प्लीज प्लीज भी और इसे जोड़ रहा हूं यार ग्रैनी आजा ग्रैनी जल्दी आ यार टाइम बत्वेस्ट कर ओके यार फिर से मैंने ग्रैन पाप उबलाया है और इतबार मैंने ग्लास फ्यूज अधर ही रहने दिया भाई उधर रहेगा तो कम से कम आएगा और ग्रै यार आगे से कभी ऐसी गलती नहीं करूंगा मुझे लग लगी राथ है यार ये ग्रैनी पहली जा चुकी है और मैं बहुत तेज पिटने वाला में इसे तुम्हें पहली भाग जाता हूं अब तो यार ये तो मेरे हाथ धो के ही तीछे पढ़ जाएगी ये वाथ तो नॉर्मल है तो मैं चल्दी बेड़ के नीचे शूप जाता हूं मुझे कुछ नहीं पता भी क्या करना है बस इतना पता है कि एसकेप करना है एक आइडिया है मैं इसे नीचे गिरा देता हूं ये इधर इधर इस बरवाजे में बता नियार कुछ भी नहीं है और ग्राणपा प्ली सॉरी मैंसी गल्ती नहीं करना चाहता था बस तुमनों के घर से एसकेप करना था तुम नहीं गल्ती कर रहे हैं और मैं क्यों इनसे माफी मांगई ये लोग भी मुझे पकड़ के लाए है वेपन की मिल गई जल्दी इनको मैंने मज़ा चखाना पड़ेगा मुझे और उसके बाद मैं सीधा इधर से भग जाओंगा ग्राणपा देख तू देख तो नहीं गा तू भी है ना एक नंबर का राक्षस देखते रहता जिम्रण अब मुझे कुछ से डर लग रहा है कि काम करता हूँ नहीं नहीं मैं सीधा नीचे ही चला जाता हूँ एक बार वस शौटगन हाथ आगी ना फिर यह लोग गया इन लोग को हाथ में पकड़ेगे ना मसल डालूँगा कि अभी योग शाफ से यहाँ नहीं है मुझे लगनी राजजहिं यह लूग भी यहाँ पे है कि मैं अपना जल्दी से यह खोल के भाग जाता हूँ ग्रेणी अब यह लोग गए अब यह लोग गए यास अब यह लोग कुछ नहीं कर सकते मेरा लेकिन मैं बहुत कुछ कर सकता हूं पुझे बहुत इन लोगोंने सताया है पहले तुन्हें दो बर शॉट गन फेका अब यह लोग आई रहे होंगे अब मैं बताता हूं इसका बॉड़ी गाड आ रहा होगा है मैं पहली से उठके भाग जाता हूं मुझे शॉट गन मुझे शॉट गन से ग्राइडपा को मारना है ग्राइडपा ग्राइडपा दादा जी आज़ा जल्दी मेरे पास टाइम नहीं आदी कभी और तुम लेट आना अभी मेर परस्टाइम नहीं कहां से आ रहा है पी अंपध़्िक्ते से टपरिशे से उठके आ तुझा तू दर्पोग है तुम आ के नहीं रहां दिखा दे तू दर्पोग है ऐसे भी एबात मुझे तो पता ही हो तो बोरा मैं दर्पोग हो मैं तुझे दिखाऊंगा नहीं है अरे आजा भाई तरह सीत मैं सिक्वारीटी की लूँगा इधर तो नहीं छुपा ना? कहा गया ग्राइनपा? यह अब बाया हाथ ओके मैं इससे जल्दी से इसकी सिक्वारीटी की छीन लेता हूँ और इस सिक्वारीटी इधर दे ओके मैं इसे फेक भी दूँगा तो कुछ नहीं होगा और अपने हाथ में शौटगन मैं लेकर इसे यहाँ ड्रॉप कर देता हूँ अगर इन लोगों ने बायचांस मुझे मार डाला तो मैं इनको मज़ा चखा सकता हूँ अब इसक्यूरीटी के लिए के बस मुझे घ्रैनी का अभी डर है घ्रैनी जिन्दा हो चुकी है यार तू पताती क्यों नहीं अन जाने में जिन्दा हो जाती है ठीक है यार तू चल तेरे को भी शॉट गन से मार देता हूँ उझे भी यार इतनी देर से चैन नहीं मिल रहा था लग रहा था जैसे यह जिन्दा होई चुकी है अभी ओई धर आ रुप जा पहले तेरे को मसा चखा लूँ रुप पहले थोड़ी इदर सिक्यॉरिटी की फेक देता हूँ ना तेरा सिक्यॉरिटी वाला बंदा नहीं तो आ जाएगा ज्यादा सिक्यॉरिटी में वो घुनता है ओके तो मैंने इदर की ड्रॉप कर दी और म आप दोनों मर चुके ऐसे हैं तो ठीक है अगी मैंने आपे शॉट गन उठाली अरे जरैनी बार-बार कहां छुप जाती है तूँ दादी जी इधर आओ मुझे यहाँ पर आपकी जरुरत है हाँ यह ले आरे है ना मेरे पास दोड़ी दोड़ी है है यार यह लोग एक तो इधर है और एक तो इसके टेबल पे थी मैंने देखा था तो एक में इधर जल्दी से ड्रॉप करके भाग जाता हूं और अभी अच्छा यहाँ पर आज आज इधर है इसका और इसे लेकर मुझे जल्दी से भागना है तीसरा वाला बस चाहिए उसके बाद सारा काम हो समझ लो उसके बाद मेरे पास तो अलिमिटेड शॉट गन की बुलेट्स की फैमिली इनलब वो फार्म भी आ जाएगा ओके तो मैं जल्दी से इन टोनों को उठा लेता हूं और जल्दी से बहां से चलते हैं और बहुत भयानक सीन है यहाँ पर हम लोग यार किसके घर में घ पिक्चर भी नहीं है, कहा है पिक्चर तो में उसके पास भी होता है तो यार एकदम विलन यार जानवर ग्रैणपा का बच्चा मैं अभी शॉट गन इधरी रहने देता हूँ मुझे पता अभी ग्रैन्पा जिन्दा हो चुका है और मुझे इस बात का बहुत डर लग रहा है अगर वो और ग्रैनी तो उनों मेरे सामने आगे तो नहीं कुछ नहीं कर सकता हूँ फिर वस सीधा मैं मर सकता हूँ अगर मरना तो मौत तो अपनी करी सकता हूँ न और क्या तो मैं जल्दी से इसे लेकर भाग जाता हूँ रैंज को और देखा वियार किसी ने मुझे इस दोरान अगर परिशान किया उसका सर फोर डालूँगा मुझे पता था वो पिक्चर का पीसुषी के पाफ होगा उस वाली वीडो में आप नहीं देख पाए थे लिकिन आभी देखो ये खोला और कैसे घूमा पूरा उदर का ड्रेनेज सिस्टम है अगर ग्रैनी ग्रैनपा ने भी इतना अच्छा ड्रेनेज सिस्टम लगाया है तो मैं सोच रहा हूँ कि क्यों ना इस दोनों को ऐसी खतम कर दिया जाए ग्रैनपा क्यूंकि अभी जिन्दा होई चुका है तो उसे यहाँ बुला के जैसे मैंने रेंच फेका वो इधर आएगा और मैं उसे सीधा इस शॉटगन से मार डालूगा या अगर मुझे इस चीज में मारा तब भी ग्रैनपा इधर आजाएगा और तो मुझे पता है ग्रैनपा जिन्दा है तो थोड़ा उससे मार ना पड़ेगा वरना वो मुझे मार डालेगा ऐसी जैसी मैं वहाँ पे लेने जाओगा वैसे ही ग्रैनपा पीछे जाएगा पता ही बात और ग्रैनी गी ओके ये दोनों अभी प्लैनिंग कर रहे हैं मैं अभी जल्दी सपनी यहाँ पे शॉटगन ड्रॉप करके इससे उठा के जल्दी से इदर से भाग जाता हूँ ये पिच्चर उठाई और ये भाई तू मेरे पीछे मता तुझे ऐसा मारूँगा ना कि फिर जिंदगी पर याद रखेगा इसी ये शॉटगन से मारने पे ना ये थोड़ी दर के लिए नहीं जब तक हम लोग गेम खेलते हैं जब तक हम लोग मरते नहीं फिर ये तब तक मरा रहता है अगर हम लोग के मरने के बाद ये जिंदा हो जाता है तो अगर हम लोग के मरने असली वाले मरने के बाद ये जो ये लोग बस मार के बिभोश कर देता है ना थोड़ी दर ये नहीं तो मुझे अभी अपनी बस शॉटगन लेकर इधर आना है मैं इधर जंप मारता हूँ पहले और जल्दी से अपनी शॉट गन उठा के इधर आ जाता हूँ ओके देखा इसे बोलता है प्रो गेमिंग है तो अभी मैं इसे लेकर जल्दी से उपर चलता हूँ ग्राइण पायार कोई तो मुह दिखाओ आज मज़ा नहीं आ रहा रहा हूँ ग्राइण ग्राइण पायो नहीं मुझे परिशान कर रहा हूँ इसा कैसे हो गया है और यह लोग तो बहुत देर के लिए मर रहे हूँ ऐसा लग रहा है यह बात तो मुझे पता है यह लोग मेरे से छुप रहे है जानता है यह बात मुझे तो पता भी नहीं चले ही आ लात लात से मारूंगा तुझे अब ओके तो मुझे अभी ग्रैनी को लाना है बस और उसके बाद मैं बहुत देर के लिए फिर टेंशन फ्री हो जाओंगा मलब यह लोग कुछ जादा देर बाद आ रहे है आज जा ग्रैनी तो मेरे मन में संतुष्टी कराने आई है पता है मुझे तेरी जैसी अच्छी इनसान मुझे आज तक नहीं मिली थी और मैं इसे जल्दी से शॉटगन उठाके सिक्यॉरिटी रूम में डालके जल्दी से अनलिमिटेड गोलिया बनाता हूं फिर यह शॉटगन की अमू की कोई टेंशन नहीं रहेगी ओके जल्दी से उपर चड़ते है अभी ओके मैं यहां तक आचुका हूं और जल्दी से यह वाला गेट खोलते हैं एक तो यारे मैं फोन में भी नहीं खेल रहा हूं नहीं यह बहुत एजी होता है कंपूडर में खेलना मुला क्या बता हूं और इसमें क्या है ओके डक टेप यह भी हेलिकॉप्टर में काम आएगा लेकिन चलो पहले अभी हेलिकॉप्टर के पास तो पहुच जाए लास्ट वीडियो में आम लोग पहुच गए थे लेकिन कुछ कर नहीं पाए है आपको यह बात पता ही है लेकिन आज देखना आपका भाई एसकेप कर के ही दिखाए रहा है और वीडियो भी इतनी लंबी नहीं होगी मैं जल्दी से तीनों लगाते हूं ओके गाइस फाइनल यह खुल चुका है लेकिन मैं पते क्या सोच रहा हूं एक बार मैं सारे काम निप्टा लूना तो मेरे लिए जाधा सही है तो मैं पहले जल्दी से श और गैसोलीन मुझे और किजी चीज की जरुवत नहीं है मेरे पास अल्मोस सारी चीज़ है और बस मुझे बाथरूम का वह चेक करना है अगर उसमें कुछ मिल जाया मज़ेदार तो सही है पहले इदर से टाइम वेस्ट ना करके इदर से जल्दी भाग जाता हूं बलब इन कि मैं डे वन पे भी तो मरा ही हुआ था बलब इन लोगों ने मुझे बहोशी किया था ओके मैं ग्लास शूर लेकर जल्दी से वहाँ पर पहुचता हूं और क्योंकि यह मेरा वह वाला आपको पता ही है इसकी विनाम लोग गिर जाते है जब वहाँ पे ब्रिज में चड़त चाहिए में ग्रैनपा तू मेरे पीछे आँ नैंने भई तुझे मजह नहीं चखा तो मेरा मेरा भई मैं इंसान नहीं ओ वे घर ग्रैनी मुझे अच्छी तरीके से फसा लिया है इन दोनों ने शाद से प्लान किया हुआ था इस तरीके से मुझे फसाएंगे मैं चल्दी से दूर पीता एकदम, सडू क्या यार मैं यहाँ पे, यार मैं तो पहली बार देखा, ग्रैंट पा पीछे भी ऐसे छुपता है, वो रही मोटी वाली ग्रैनी, इसके जाते ही मैं भाग जाओंगा, यह अपने रों में क्यों बार बार रहती है, पियानो बजाते रहती है, ओके म पास में तो मेरी शॉटगन है, वह सीधा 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 मार डालता हूं, ओके मैं जल्दी से आज से उपर भाग जाता हूं, बे इधर नहीं रखी गया मैं, मैं तो इधर रखी है नीच से, कोई नहीं, अभी मैं थोड़ा शोर करके इनों को कन्फ्यूस करता हूं, मतलब मैं शॉटगन जरूरी है वरने यहां पर निशाने कैसे लगाऊंगा, और उससे भी ज़्यादर जरूरी मुझे अपनी रक्षा के लिए शॉटगन सीए, तो मैं अभी क्या करूं यहां पर सरूं, कोई बस एक बार, प्लीज कोई है नहीं न, देखो मैं भरोसा करके नीचे आ आगे से कभी नीचे नहीं आँगा तुम लोगे घर में, फिर तुम लोगा घर है और हमेशा के लिए बूटिया घरी रहेगा, ठीक यार थोड़ा रिस्क उठा लेते हैं, अगर एक बार यह लोग मारी दे तो क्या यह जाएगा, थोड़ा प्लीज नीचे, ठीके तुम लो इसमें बोट स्टीरिंग वील पहली बार, ओके तो मैं इसी के साथ नीचे जंप कर जाओंगा, और ग्रैनी आजा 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 इतने ही सारी गोली आए ना कि मैं तुझे बहुत से मार सकता हूं, ग्रैनपा को बुला जल दी, अभी मैं ग्रैनपा को साबक सिखाता हू आजा आजा तू उसका रखवाला है ना ग्रैनी का, यह लिए और इसे कुछ नहीं हुआ, निशाना गलत, रे ठीक है ठीक है निशाना गलत लगा यार मान गया तूँ है, तेरा सबसे ज़्यादा अच्छा निशाना है, बस तो मुझे पता है तेरा बहुत घटिया निशान ग्रैनपा तू भी मेरे पीछे आ, वरना तू मेरे बहुत टाइम वेस्ट करा देगा, ओके तब ही, मैं यह ले चुका हूँ, ओके, अब मैं इंसे कोई डरने की मुझे जरुर्दी है, मलब ग्रैनपा से, इसमें मन में खौफ पैदा किया हुआ था, मलब यार जब मैं इसक पोच रहा था, भी मैं तो गया काम से, मैं कुछ नहीं कर सकता, मुझे ऐसा लग रहा था, ओके लेकिन ऐसा नहीं है, ओए जल्दी आ, वन तब तब ग्रैनपा न आ जाए, अरे यह अपने घटिया CCTV से चेक करते रहता है बस, इधर आने इधर, मैंने शोर भी मचा दिया था कि तू इधर आए, अरे यार यह डफर है कि एकदम, यह देख देख, मैं एकदम तेरे CCTV के सामने, ओके अब यह जल्दी आ गया, अब यह जल्दी ही आ जाएगा, ओहो, इसे क्या दिक्कत होती यार, आभी जाब, हाँ, आ गया ना CCTV से देख रहा है ना बड़ा मुझे, टेक स्टानलेजी की से दुछ देख सकता हूं, मैं भाई तरह CCTV से देख सकता हूं, जब यह देख रहा होता है ना समझ लो इधर लाइट जल रही है, ओके बस एक बात हों ओली अब जगार है घरिए और यह ग्यासु लिंग लेके मैं चुक चाप ऊपर चला जाओंगा, पहले मै हेलिकॉप्टर की अपनी लेकर आई जाओंगा ओके तो मेरे ख्याल से वह मैंने बाथ्रूम वाली जगा चेकनी की वही पर होगी आफिर मुझे क्रोबार से देखना पड़ेगा बाक्रिम बॉक्स को खोल गे मैं पहले एक बाथ्रूम चेक करनेता हूं हाँ बाथ्रूम में च वह मार अब्र भा शे सबॉपवार आई झाल आःके जलंद इंथे हैं आपका ऑब देर के सबुबक गए कि यह जब आएगी ना तो पर भाग जाओंगा आई से तो जल्दी आया टाइम क्यों वेस्ट कर रही है ओके यहां से आ चुकी है देख ले देख ले अच्छे से एक काम कर तू मती देख यह नहीं देखेगी तो यह जादा सही और जादा टाइम मिलेगा ओके मैं अपना जितना मुझे समान लेना सब लेके मैं चला जा चुका हूं और वो मुझे सिक्यारिटी की की कोई जरूत नहीं है ओके गाइस भाई आज मैं एसकेप करने के लिए यह सब समान यहां पर लेकर आ चुका हूं तो मैं सबसे पहले अपनी शॉट गन लेकर चलता ह पता चला ग्लास फ्यूज लाया हूं फिर वापस मुझे नीचे जाना पड़ेगा ओ ग्लास फ्यूज है यार भगवान में अज बहुत हैल्प की ठीक है अभी मैं आमोज लेके जल्दी से इसे मार देता हूं और अच्छ तुए तो इधर आ रहे हैं ठीक है जल्दी मारते ह थोड़े चल रहे हैं ये नीचे जाते टाइम मारा है ठीक है अभी दो गोली और लेता हूं मुझे शॉट गन की इसके बाद कोई जरौत नहीं है और इसके बाद जरौती क्या होगी या होगी तो मुझे बता हूं और ये यस निशाना लग गया अभी शॉट गन की मुझे कोई जरौती है कोई जरौती है मैं अभी जल्दी अपना ग्लास यूज लेकर इधर चलता हूं इसे मने इधर अगा लिया ओके अभी एकदम पाद अच्छे से बन चुका है और अभी मैं जल्दी से यहां से डग टेप उठा के सीधा हेलिकॉप्टर के पास चला जाता हूं अजजी से लेकर यहां पे चला जाता हूं और ना जल्दी साझ जासे एक watts कर लूंगा हुआं हई है है की कोप्टर है होओ है मैं इसरे हुआ होज़ा हूज ना उन्हें की ज़रौत इसे चलाने के लिए और फूर सब्धक्र कि इसके सामनें धिन चलाने लिए मैंुल का मैंने लिया ही नहीं भाई मैंनल नहीं लिया अच्छी बात है मैं भी हैलीकॉपटर चलाने नहीं लगा सीधा रखैंव के बिना अःे हैलीकॉपटर नहीं चलानी चीह बहुत डेंडरस और बस मैंने ये भी नहीं लिया तो एक और मैं इसमें गोली रिलोड करके सीधा नीचे चला जाता हूं मेरे पास बॉंब भी आ गया है कोई गोली गोली की जरूद भी नहीं है लेकिन तब भी ले लेता हूं अच्छा तो ग्रैनपा तो इधरी है तो इधरी से मार दूट यह ले निकल इसको तो इधरी मार दिया और मैं काम करता हूं यहां पर बोट स्टीरिंग वील फेग देता हूं ताकि मुझे नहीं जाना पड़े इतना ताकि ग्रैनी खुद ही आ जाए पहले थोड़ा सा एक काम मैं चुक्चा अपना शौट गन लेके नीजे चले जाता हूं अभी अलो मेरा त्याई भी गार सकते हैं मैं तो दो गोली रिलोड करना हूं अगर एक नहीं लगा बाए चांस तो दूसरा लग जाएगा लेकिन कोई नहीं बस में इधर शौट गन एक बार फेका और फिर इस दौनर्थारस वाली में है और आजा आजा अब ही और इधर इधर लेसर भी इख़े ने ले पीट पीछे वार किया में मंने कर दिया ओ भाई मैं एसकेप कश खूगाओ हूं समझ लोमें एसकेब कर चुकाओं बस ग्यासोली लियो किसी चीज की कमी चु नहीं और कोई मैनूल तो नहीं होता ना नहीं लिया होता ना मैनूल तो उल्टा सीधा होके लास्ट में क्राइश जाता मैं बलब एक बार मेरे साथ हुआ यार उसकें फिर मुझे रिकॉर्डिंग डिलीट करनी पड़ी थी यह मेरा सेकेंड टाइम एसकेप एक बार ऐसे भी मैं कर चुका हूं ओके यार जल्दी से इसमें फिल कर दिता हूं मैं जल्दी से लो जा ओके यलो से ग्रीन आ चुका है अगर मैंने ऐसी छोड़ दिया तो शायद कुछ गड़ बढ़ हो जाएगी तो मैं इसमें पूरा ही भर देता हूं हो सकता है फिर थोड़ी देर में इसका फ्लूली खतम हो जाए और यार जल्दी से की लेकर मैं फाइनली हेलिकॉप्टर में बैठ चुका हूं चलो इंजन स्टार्ट करते हैं और भाई साहब पहली बार मैंने एसकेप किया है ग्रैनी चैप्टर टू में और क्या हूने वाल यस ग्रैनी ग्रैनपा के सर पे एक टपली मारते हो मैं इधर से भागूंगा आज आज तो तुम लोग चड़नी पाए ते यह एक मारा यस दी एंड भाई साहब पहली बार तो चलो गाई आज की वीडियो में इतना ही और आज मैं कुछ जादा खुश हूं यार हेलिकॉप् आपके लिए बाई बाई